हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हरियाणा में जो ASSISTANT PROFESSOR के जो एग्ज़ाम होगा उसमें किस तरह का एग्ज़ाम होगा, किस तरह के क्वेश्चंस डिस्क्रिप्टिव होंगे, किस तरह के क्वेश्चन जो हैं स्क्रीनिंग टेस्ट में होंगे, वो चीज़ हम इसमें देखेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो पहला जो आपका एग्ज़ाम होगा वो होगा स्क्रीनिंग टेस्ट, और स्क्रीनिंग टेस्ट आपका हंड्रेड मार्क्स का होगा और इसमें जो आपके क्वालिफाइंग मार्क्स है ट्वेंटी फाइव है। OBJECTIVE टाइप पेपर ये जो है, और इसकी वेटेज कुछ भी नहीं है, जीरो वेटेज है इसकी। अब इसमें ख़ास बात क्या आती है, ये जो सौ नंबर है आपके अस्सी प्लस बीस, इस तरह से इसके सौ नंबर बनेंगे आपके। इसमें अस्सी आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड रहेंगे, बीस नंबर आपके जो पैडागोगी और इस तरह से जो आपके teaching एप्टीट्यूड और research एप्टीट्यूड इस तरह से मिला के, और हरियाणा की जीके और History पॉलिटिकल, ये ये बेसिक बेसिक क्वेश्चंस मिला के आपके बीस नंबर बनेंगे। तो उसका सिलेबस भी मैं आपको आगे दिखा दूंगा कि किस तरह से आपका सिलेबस इसमें बनेगा। फिर नेक्स्ट हमारे पास आता है SUBJECTIVE। SUBJECTIVE जो पेपर होगा वो उसके जो टोटल मार्क्स होंगे वो वन फिफ्टी होंगे और इसकी वेटेज बनेगी, इसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। इसकी वेटेज बनेगी एटी सेवन पॉइंट फाइव और ये जो एग्ज़ाम है डिस्क्रिप्टिव होगा। अब आप पूछोगे कि भाई डिस्क्रिप्टिव होगा तो किस तरह के क्वेश्चन आएंगे, पाँच पाँच नंबर के आएंगे, दस दस नंबर के आएंगे, कुछ छोटे होंगे कुछ बड़े होंगे, या किस तरह से क्वेश्चन होंगे। तो और उसके लिए हम बात करें, ये जो पैंतीस परसेंट नंबर इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन क्वालिफाई करने के लिए ज़रूरी है, पैंतीस परसेंट नंबर तो आपके आए ही आए, ठीक है जी। तो अब इसमें हम बात करें कि जिस तरह से अगर हमारे पास अब ये जो पेपर है, जो डेढ़ सौ नंबर का पेपर है, इसमें अठारह क्वेश्चन आएंगे। अब जो अठारह जो क्वेश्चन होंगे ना आपके, अठारह क्वेश्चन में आपको पंद्रह क्वेश्चन करने हैं। तीन क्वेश्चन कोई भी आप छोड़ सकते हो कि भाई ये तीन क्वेश्चन मैं नहीं छोड़ रहा, मैं ये मुझे तीन क्वेश्चन ये ठीक नहीं लग रही, ये मैं छोड़ रहा हूँ, ठीक है जी। आपने वो तीन क्वेश्चन छोड़ दिए तो पंद्रह क्वेश्चन किए, एक क्वेश्चन दस नंबर का होगा तो पन अगर हम बात करें इस तरह से, एक क्वेश्चन दस नंबर का, पंद्रह क्वेश्चन तो वन फिफ्टी मार्क्स इस तरह से आपके बनेंगे इसमें। अब बात करते हैं हम कि भाई कितने नंबर का, मतलब भाई दस नंबर का क्वेश्चन आएगा हमारा, मान लो सपोज, तो हमें कितने वर्ड में लिखना है, यही तो हमारा अगला क्वेश्चन है कि भाई पेपर में मान लो मेरे दस क्वेश्चन आए हैं तो मुझे किस कितने वर्ड में उसको लिखना है। तो उसमें जो आप एग्ज़ाम देने जाओगे ना, वहाँ पे आपको एक सीट मिलेगी जिसमें मान लो बत्तीस पेज है, या फिर जितने भी उसमें पेज है, मान लो बत्तीस पेज हम मान के चलते हैं, उसमें बत्तीस या चौंतीस पेज आपको मिलेंगे, जिसमें से क्या है, बत्तीस या चौंतीस पेज में से आपको हर जो उसमें जगह दी दी मिलेगी कि भाई इतनी जगह के अंदर आपको ये क्वेश्चन लिखना है। तो आपको कोई ना तो उससे ज़्यादा जगह में लिखना है, ना उससे कम जगह में लिखना है, ना कोई उसमें आपको एक्स्ट्रा शीट मिलेगी। कि अगर कोई बोले कि भाई मुझे एक्स्ट्रा शीट दे दो तो ऐसा कोई प्रावधान इसमें नहीं रहेगा। ठीक है जी। उसके बाद हम बात करें कि भाई हमने ये कर ये कर देख लिया कि भाई हमारा जो डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा, दस पंद्रह क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन दस नंबर का होगा और उसमें हमें स्पेस दिया मिलेगा। अब इसका आंसर कैसे लिख, लिखना है, जैसे हम मान लो मोस्ट ऑफ टाइम क्या करते हैं, जब यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम देने जाते हैं या फिर कॉलेज का एग्ज़ाम देने जाते हैं तो उस टाइम पे क्या हमें ये बताया जाता है कि भाई दस नंबर का क्वेश्चन है तो पहले आप ये लिखो इंट्रोडक्शन क्या है, फिर उसके बाद उसमें पेपर के वो जो क्वेश्चन पूछा है उसके बारे में लिखो, फिर उसके बाद लास्ट में उसका कंक्लूजन दो। ये सारी चीज़ें हमें सिखाते हैं। लेकिन बट ये जो एग्ज़ाम है, इस एग्ज़ाम में आपको इस चीज़ की ज़रूरत नहीं कि भाई क्वेश्चन में जो आपने, जो उसने एग्जामिनर ने आपसे क्वेश्चन में पूछा आपको खाली वही लिखना है, उससे बाहर एक नंबर भी नहीं, नहीं लिखना है। अगर आप उससे बाहर एक नंबर मतलब एक वर्ड भी लिखते हो तो वो काउंट नहीं होगा, काउंट इन द सेंस उसके आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। हो सकता है एग्जामिनर पे नेगेटिव इम्पैक्ट चला जाए, भाई मतलब आपको जगह उन्होंने दे रखी है। कई बच्चे क्या होते हैं, उनकी आदत होती है एक्स्ट्रा सीट पे एक्स्ट्रा सीट भरने की कि भाई मैंने तो चालीस सीट भर दी, मैंने तो पैंतालीस सीट भर दी। जब मार्क्स देखते हैं तो देखते हैं हम उनके मान लो सत्तर नंबर आ रखे हैं, और दूसरा बच्चा उसने उसी सीट में जितनी मान लो तीस पेज की सीट मिली, उसने तीस पेज में से छब्बीस पेज भरे, उसके हम देखते हैं उसके बेहतर नंबर हैं। तो यहाँ पे क्वालिटी मैटर करेगी। तो आप जो भी लिखो, जो भी आप यहाँ पे लिखो, उसी जो उनका सीट में जितना भी आपको स्पेस दे रखा उसी के बीच में आपको वो लिखना है। और इसके साथ साथ जो भी क्वेश्चन उन्होंने पूछा है, सपोज उन्होंने पूछा है मान लो क्वेश्चन, भाई जो आज़ादी के जो नायक हैं, आज दस आज़ादी के नायक के नाम लिखो, भाई भारत, आप उन, उनमें किसी के भी दस आज़ादी के नायक के जो आपको सही लगे उनके दस के नाम लिख दो आप। कभी आप इसमें इंट्रोडक्शन लिखने, लिखना शुरू कर दो कि भाई आज़ादी के नायक ये होते हैं और आज़ादी के नायक का मीनिंग ये होता है, आज़ादी ये है, और फिर उसके बाद हम दस नाम लिखेंगे, ऐसा नहीं। अगर आप ये ऊपर वाले लिखते हो तो इनके आपके नंबर नहीं मिलेंगे। हम आगे चलते हैं। ये जो आपका स्क्रीनिंग टेस्ट है दो घंटे का होगा। बीस नंबर में आपके education psychology, pedagogy, general reasoning, mental ability, comprehensive logical और analytical ability, decision making, problem solving, basic mathematics आना चाहिए, डाटा इंटरप्रिटेशन मान लो, और उसके बाद आपको question related to history, geography, polity, economy of Haryana, मतलब हर आपको ये क्वेश्चन आने चाहिए। History, geography, polity, economy Haryana से रिलेटेड आपको क्वेश्चन आने चाहिए।
ये आपके बीस नंबर के रहेंगे, प्लस आपका जो सब्जेक्ट जो कंसर्न है वो आपका अस्सी नंबर का रहेगा। इस तरह से आपका सौ नंबर का पेपर होगा। डेढ़ सौ नंबर का जो कंसर्न जो है आपका SUBJECTIVE पेपर रहेगा। तीन घंटे इसका टाइम रहेगा, दो घंटे इस जो हमारा स्क्रीनिंग जो पेपर होगा इसका टाइम रहेगा। देखो ये MAINS का सिलेबस है हमारे पास, साइकोलॉजी का, सोशियोलॉजी का सिलेबस है। इसमें अगर हम देखेंगे तो इन्होंने ये, ये सोशियोलॉजी के बारे में दे दिया इन्होंने ना। तो इसके बाद इन्होंने लास्ट में ना, जैसे ये सैंतीस पॉइंट यहाँ पे ख़त्म होते हैं, इसके बाद इन्होंने बोला है कि भाई ये भी आपको तैयार करना है, education साइकोलॉजी, और फिर उसके बाद पेडागोगी और टेस्टिंग लर्निंग, और फिर इसमें जनरल जो आपके क्वेश्चन, हरियाणा डाटा इंटरप्रिटेशन, ये सारी चीज़ें भी आपको देख के जानी है। प्री और MAINS दोनों के लिए देख के जानी है। ये MAINS के सिलेबस में इन्होंने दे रखी है। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे comment करके पूछ लेना।